ओम नमः शिवाय। आज मैं आपको रुद्राभिषेक की बहुत ही सरल विधि बताने वाली हूँ। तो एक बड़े से पात्र में सर्वप्रथम आप गंगाजल डालें और फिर उसे जल से भर लें। इससे हम रुद्राभिषेक कराएंगे। साथ में कुछ सामग्री की आवश्यकता होती है रुद्राभिषेक के लिए। हो सके तो देखिए गाय का दूध, दही और घी प्रयोग करें, नहीं तो जो भी आपके घर में आता है उसे प्रयोग करें। बस दूध कच्चा होना चाहिए, यानी कि बॉयल नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर हमने देखिए, यहाँ पर हमने दूध लिया है, गाय का दही लिया है और थोड़ी सी शक्कर ले ली है, देसी घी लिया है और इसी के साथ में थोड़ा सा शहद ले लिया है। आप इन पांचों चीज़ों को मिला करके पंचामृत बना सकते हैं, इकट्ठा करके भी अभिषेक करा सकते हैं और अलग-अलग भी अभिषेक करा सकते हैं। तो जहाँ पर भी आप पूजा कर रहे हैं, घर पर पूजा कर रहे हैं, चौकी लगा करके कर रहे हैं या फिर मंदिर में जा कर के आप अभिषेक कराने जा रहे हैं, तो वहाँ पर आप सेम विधि से, सेम सामग्री से आप अभिषेक करा सकते हैं। तो देखिए सर्वप्रथम हमने कलश स्थापना करके, शिव परिवार स्थापित करके और यहाँ पर धूप दीप प्रज्वलित कर लिए हैं। वरुण कलश देव को इस प्रकार से देखिए हमने अग्निदेव का आवाहन कर लिया है। उसके बाद में कोई भी पात्र लें, घर पर यदि आप अभिषेक कर रहे हैं तो किसी भी पात्र में, जो शुद्ध पात्र हो, कोई भी बर्तन हो, उसमें एक इस तरीके से बेलपत्र रखें, शिवलिंग रखें, जो भी घर में शिवलिंग हो। अगर आपके पास शिवलिंग नहीं है तो आप मिट्टी से पार्थिव शिवलिंग बना करके सेम विधि से आप अभिषेक कर सकते हैं। उसके बाद में हाथ में अक्षत पुष्प लेकर के सभी देवी देवताओं का हम आवाहन करेंगे, प्रार्थना करेंगे। और इस प्रकार से देखिए सर्वप्रथम हम छींटा दे करके शुद्धिकरण कर लेते हैं। वरुण कलश देव यहाँ पर और शिव परिवार, जो भी पूजा की सामग्री है सबको हम इस प्रकार से छींटा दे देते हैं। अपने ऊपर भी हम छींटा दे देते हैं, आप चाहे तो आचमनी भी कर सकते हैं। उसके बाद में देखिए सर्वप्रथम हम गंगाजल जल से इस प्रकार से अभिषेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप चाहें तो अभिषेक के लिए जो श्रृंगी आती है, जो जिसमें गाय का मुख बना होता है, तो उससे भी आप रुद्री का पाठ करते हुए, चाहे मोबाइल में सुनते हुए भी आप अभिषेक करा सकते हैं, तो आपको पूरा पूरा पुण्य लाभ प्राप्त होता है। तो देखिए जल से स्नान कराने के बाद में हम यहाँ पर गाय के कच्चे दूध से अभिषेक करा रहे हैं। और आपको यदि आप कुछ भी नहीं आता है ना, तो ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आप इस अभिषेक को कराएं। तो दूध अर्पित करने के बाद में हमने यहाँ पर शुद्ध जो जल है हमारा उसे अर्पित किया है। बीच बीच में हम शुद्धोदक स्नान कराते रहेंगे। उसके बाद में हम दही अर्पित कर रहे हैं। तो इस प्रकार से देखिए आप रुद्राभिषेक करते हैं, रुद्री का पाठ अवश्य रूप से सुने, सुनते हुए करें या फिर करते हुए अगर आपको आता है तो बोलते हुए करें। रुद्राष्टक का भी आप पाठ कर सकते हैं, लिंगाष्टक का पाठ कर सकते हैं, रुद्र सूक्त का भी आप पाठ कर सकते हैं। वैसे रुद्राभिषेक कराते समय रुद्री का पाठ हमें अवश्य रूप से सुनना चाहिए या फिर करना चाहिए। तो दही से स्नान कराने के बाद में हमने देखिए इस प्रकार से फिर से शुद्धोदक स्नान कराया है, फिर हमने यहाँ पर शहद अर्पित कर दिया है। और इस प्रकार से देखिए सेम इसी विधि से आप मंदिर में यदि जाते हैं तो अभिषेक करा सकते हैं। भगवान भोलेनाथ को पूजा से ज़्यादा अभिषेक अत्यधिक प्रिय होता है, तो शिवलिंग का हमें अभिषेक अवश्य रूप से करना चाहिए। चाहे तो देखिए प्रत्येक सोमवार को कर सकते हैं, सावन के सोमवार में कर सकते हैं, सोलह सोमवार के व्रत में कर सकते हैं। जितने भी शिव जी के हमारे व्रत पूजन आते हैं, चाहे प्रदोष का व्रत हो या फिर मासिक Shivratri हो, महाशिवरात्रि हो, फागुन की Shivratri हो या सावन की Shivratri हो, प्रत्येक पूजा में हम इस प्रकार से शिव जी का अभिषेक कर सकते हैं। तो देखिए, शहद से अभिषेक कराने के बाद में हमने शुद्धोदक स्नान कराया, उसके बाद में हमने यहाँ पे घी अर्पित कराया। घी थोड़ा मेल्ट होना चाहिए, गर्म घी नहीं लेना है, थोड़ी पिघली अवस्था में होना चाहिए। उसके बाद में हमने यहाँ पे शक्कर अर्पित कर दी है और इस तरीके से हम अच्छी प्रकार से मालिश कर देंगे। तो इस प्रकार से यदि हम अभिषेक कराते हैं अच्छे तरीके से तो हमारे बहुत सारे फलों की प्राप्ति होती है। जैसे कि गाय के कच्चे दूध से अभिषेक कराने से हमारी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और शहद से अभिषेक कराने से रोगों से छुटकारा मिलता है। चंदन से लक्ष्मी जी की प्राप्ति होती है। गन्ने का रस यदि हम अर्पित करते हैं तो परिवार में मिठास, सुख समृद्धि आती है। सरसों के तेल से शत्रुओं से छुटकारा मिलता है और गाय का दूध जब हमने अर्पित किया तो संतान के लिए सुख की प्राप्ति होती है। तो यहाँ पर देखिए, चंदन में जल मिला करके हम यहाँ पर यहाँ पर गंधोदक स्नान बोला जाता है, इसे गंधोदक स्नान करा रहे हैं ये। और इसी के साथ में फलों के रसों से यदि हम अभिषेक कराते हैं, आम के रस से अभिषेक कराते हैं तो फेफड़ों संबंधित रोगों में हमें फ़ायदा होता है। इसके बाद में देखिए फिर से हम शुद्धोदक स्नान करा देंगे और गंगा जल से यदि हम अभिषेक कराते हैं शिवलिंग को तो हमें आंतरिक शांति की प्राप्ति होती है और खजूर के रस से आंतरिक और बाह्य शत्रुओं से हमें मुक्ति मिलती है। तो इस तरीके से हम शिवलिंग का अभिषेक करते हैं। बहुत ही ज़्यादा फलकारी होता है यदि हम शिवलिंग का इस तरीके से अभिषेक करते हैं। अभिषेक करने के बाद में इस प्रकार से शिवलिंग का श्रृंगार किया जाता है, पूजा की जाती है। mahashivratri पर शिव जी का किस प्रकार से पूजन किया जाता है इसका वीडियो चैनल पर आ चुका है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। अगर आपको शिवलिंग के रुद्राभिषेक का ये छोटा सा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें। राधे राधे।